So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे ITC लिमिटेड की। सो गाइस, ITC लिमिटेड में हमें लास्ट ट्रेडिंग सीजन से अच्छी बढ़त देखने को मिल रही है, बट कल के दिन स्टॉक में एक गिरावट हमें देखने को मिल सकती है। तो इसके लेवल्स को डिस्कस करेंगे, कल क्या पैटर्न इसमें हो सकते हैं, कल क्या रैली हमें देखने को मिल सकती है, उसे हम डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को एंड तक देखना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो बिल्कुल यहाँ पर लास्ट ट्रेडिंग सीजन ITC ने चार सौ आठ रुपये के लेवल पे क्लोजिंग दी थी, सात रुपये सत्तर पैसे तक की बढ़त है, 1.92% के बेसिस पे शेयर में ग्रोथ हमें नज़र आई थी। वही बात कर लें तो स्टॉक में आप देख सकते हो एक अच्छी रैली हमें देखने को मिली है, एक अच्छे मोमेंटम के साथ ये शेयर ऊपर की ओर जाता हुआ हमें दिखाई दिया है। और यहाँ पर आप देख सकते हो स्टॉक में बिल्कुल सपोर्ट नज़र आते हैं, यहाँ से एक अच्छे सपोर्ट के साथ ये शेयर ऊपर की ओर गया है। और ऊपर से अगर देखें तो रिजेक्शन था और यहाँ पर मैं जब ये ओपन हुआ था और लास्ट ट्रेडिंग सीजन मैंने बात कर ली थी कि यहाँ पर 21 तारीख के दिन स्टॉक में अच्छा मोमेंटम रह सकता है, क्योंकि यहाँ पर अगर देखें 20 तारीख के दिन के लेवल हमने बातचीत की थी कि एक असेंडल टाइप ट्रायंगल क्रिएट हो रहा है, चार सौ एक रुपये का लेवल अगर ब्रेक होता है तो एक अच्छी बढ़त हमें देखने को मिल सकती है। और बिल्कुल वही चीज़ हमें देखने को मिली, ब्रेकआउट जैसे ही मिला एक स्टॉक में एक अच्छी ग्रोथ हमें देखने को मिली। और गाइस अब होगा क्या, तो एक चीज़ आपने देखी होगी कि कोई भी शेयर कभी भी अगर ब्रेकआउट देता है तो उसके बाद जिस लेवल से उसे ब्रेकआउट मिला है उस लेवल पे सस्टेन करेगा। तो वही चीज़ मैं बोल रहा हूँ कि यहाँ पर 401 के लेवल पे फिर से आ सकता है सस्टेन करने के लिए और फिर यहाँ से एक अच्छी बढ़त बता सकता है। तो एक बाइंग लेवल यहाँ पर हमारे पास होगा, बिल्कुल यहाँ पर एक बाइंग लेवल मिल सकता है हमें बाइंग के लिए। और यहाँ पर कल के लिए अगर देखें तो कल बिल्कुल यहाँ पर बिल्कुल ऊपर से रिजेक्शन हमें देखने को मिल रहे हैं और नीचे से हमें सपोर्ट यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। बिल्कुल इसी अपसाइड डाउन मोमेंटम के चलते अगर आप देखोगे तो ये शेयर अपसाइड डाउन मोमेंटम बिल्कुल एक rising wedge type channel create करता हुआ ऊपर की ओर जा रहा था। और गाइस अगर कल के दिन ये यहीं पे सपोर्ट लेता है तो आगे कंटिन्यू कर सकता है, चार सौ नौ रुपये तक की रैली यहाँ पर बता सकता है। और 409 का लेवल भी अगर ब्रेक हो गया, इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन को अगर इसने ऊपर की ओर ब्रेक हुआ तो बिल्कुल ये आगे ग्रोथ बताएगा। बट वही अगर ये नीचे के लेवल को इसने ब्रेक कर दिया तो यहाँ से एक फॉल क्रिएट हो सकता है। बट यहाँ पर गिरावट के लिए भी इसे 407 का लेवल ब्रेक करना होगा, क्योंकि यहाँ से सपोर्ट इसने लिया था, क्योंकि यहीं पर से स्टॉक में एक स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन भी आया था और वहीं पे सपोर्ट लेके ऊपर की ओर गया था। तो इसलिए ए लेवल अगर नीचे की ओर ब्रेकआउट ब्रेकडाउन कर दिया तो काफ़ी बड़ा फॉल आएगा, चार सौ एक रुपये तक के लेवल पे सपोर्ट ले सकता है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है, क्योंकि काफ़ी टाइम से अगर देखें तो प्योर प्राइस एक्शन इसमें वर्क कर रहा है। यहाँ पर भी जब ब्रेकआउट हमें मिला था, इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन का ब्रेकआउट इसने लिया था, तब यहीं पे सपोर्ट इसने लिया था और उसके बाद एक अच्छी ग्रोथ बताई थी। तो बिल्कुल गाइस यहाँ पर हमें प्रोसेस के ऊपर टेस्ट करना है, फिर ही आगे कुछ डिसीजन लेना है। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और कोई भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करने से पहले इन शेयर्स का एक बार एनालिसिस कर लेना है। Thank you.